नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके YouTube channel Hope and Learn में स्वागत है। और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जून महीने का फोर्थ वीक, चौथा सप्ताह का जो best Weekly Current Affairs है झारखंड का, उन सारे क्वेश्चंस को, उन सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को कवर करेंगे। और ध्यान दीजिएगा, ये सारे जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है ये JPSC और JSSC तथा झारखंड की अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के आधार पर बनी है। और जो क्वेश्चन का फॉर्मेट है ये दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, ताकि किसी भी तरह के स्टूडेंट्स को कोई भी परेशानी ना हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। इस वीडियो को मैं आप तक लेके आ रहा हूँ, मेरा नाम Ritesh Kumar. और ध्यान दीजिएगा, ये जो करंट अफेयर्स है ये 21 जून से 27 जून है, और इसके बाद का जो 3 दिन का करंट अफेयर्स बच जाएगा 28, 29, 30 जून, वो मैं जुलाई के पहले सप्ताह के करंट अफेयर्स में कवर कर लूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को दो सवाल का जवाब देना है। गुवाहाटी में आयोजित दूसरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स में झारखंड के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले सदानंद कुमार किस खेल से जुड़े हैं? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सदानंद कुमार ने गोल्ड मेडल जीता है। तो आपसे सवाल ये पूछा गया है कि सदानंद कुमार जो है ये किस खेल से जुड़े हैं? क्या वो जूडो से जुड़े हैं, शूटिंग, साइकिलिंग या फिर वो स्प्रिंट रेसिंग से बिलोंग करते हैं? दूसरा सवाल आपके लिए ये है कि झारखंड के अंदर जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने जा रहा है, देवघर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये किसकी सहयोग से बनने जा रहा है? Defence research and development organisation, जिसको आप लोग डीआरडीओ कहते हैं, अदानी ग्रुप, रिलायंस या फिर जीएमआर ग्रुप। तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स। शुगर फ्री काला धान की खेती, शुगर फ्री काला धान की खेती झारखंड के किस जिले के किसानों के द्वारा शुरू की गई है? तो sugar free black paddy cultivation हो रहा है, ये झारखंड के किस जिले में हो रहा है? ये हो रहा है झारखंड के पलामू जिले के अंदर। पलामू जिले के अंदर शुगर फ्री काला धान की खेती कर रहे हैं झारखंड के किसान के लोग। और रांची से याद रखिएगा कि यहाँ पे एनआईए की विशेष अदालत का गठन किया गया है, नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी की अदालत का गठन किया गया है। और रांची में ही साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में, याद रखिएगा, साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में world class training centre, world class training centre की स्थापना हुई है। और हजारीबाग से याद रखिएगा कि यहाँ पर recently Amritsar Kolkata industrial corridor का निर्माण हुआ है। ठीक है, अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। तीन दिवसीय राष्ट्रीय कुड़ुक सम्मेलन, नेशनल कुड़ुक कॉन्फ्रेंस जो है, इसका आयोजन दिल्ली में कब किया जाएगा? तो ये किया जाएगा 22 से 24 अक्टूबर। अब देखिए, सबसे पहले ये समझिए कि ये कुड़ुक क्या है। झारखंड के अंदर जो दूसरी सबसे जनसंख्या की दृष्टि से अगर आप देखोगे ना, तो दूसरी सबसे बड़ी जो जनजाति है वो है ओरांव। ठीक है, सबसे बड़ी तो संथाल है, दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है पॉपुलेशन की दृष्टि से वो है ओरांव। और ओरांव और जो ओरांव लोग हैं ये लोग अपने अपने आप को स्वयं की भाषा में कुड़ुक कहलाते हैं। कुड़ुक का मतलब होता है मनुष्य। और अगर आपसे पूछे कि कुड़ुक भाषा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो ये जो भाषा है ये द्रविड़ भाषा है। कुड़ुक भाषा का जो संबंध है ये द्रविड़ भाषा से है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और ओरांव जनजाति का जो युवा गृह है वो धुमकुड़िया कहलाता है, सुपर इंपॉर्टेंट, धुमकुड़िया कहलाता है। और धुमकुड़िया क्या है? ये एक प्रशिक्षण केंद्र है, जनजातीय प्रशिक्षण केंद्र, मतलब कि आप कह सकते हैं ट्राइबल ट्रेनिंग सेंटर है ये धुमकुड़िया। ठीक है, तो याद रखिएगा तीन दिवसीय राष्ट्रीय कुड़ुक सम्मेलन जो है ये दिल्ली में 22 से लेकर के 24 अक्टूबर तक आयोजित किया जाएगा। बढ़ते हैं आगे।
झारखंड के कितने जिलों में नीति आयोग के द्वारा कोरोना की तीसरी लहर में पड़ने वाली ज़रूरत को पड़ने वाली ज़रूरत की आपूर्ति की जाएगी? तो झारखंड के ऐसे कितने जिले हैं जहां पे नीति आयोग के द्वारा नीति आयोग के द्वारा कोरोना की तीसरी लहर में पड़ने वाली ज़रूरत की आपूर्ति की जाएगी? तो ये है कुल 12 जिलों के अंदर जो है आपूर्ति की जाएगी नीति आयोग के द्वारा। और याद रखिएगा कि झारखंड के कुल ऐसे 24 जिले हैं जहां पे कोविड केयर विंग की शुरुआत की गई है। कोविड केयर विंग, ठीक है, 24 जिले मतलब कि सारे ही जिलों के अंदर कोविड केयर विंग की शुरुआत की गई है। और नीति आयोग से ध्यान रखिएगा कि अभी हाल ही में सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स मतलब कि सतत विकास सूचकांक की एक रिपोर्ट आई है, ठीक है, और इसमें भुखमरी के पैरामीटर पे झारखंड को सबसे वर्स्ट स्टेट बोला गया है, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है आपको पता होगा कि यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र जो है एसडीजी गोल्स को अडॉप्ट की है, जिसके तहत 17 गोल्स अडॉप्ट किए गए हैं कि भुखमरी हटाना है, क्लीन वाटर होना चाहिए। तो 2030 तक सारे देश को जो है ये एसडीजी गोल्स को अडॉप्ट करना चाहिए, 2030 तक का ये टारगेट रखा गया है। तो उसी तरह से भारत के अंदर नीति आयोग जो है ये इंडेक्स जारी करती है कि कौन सा स्टेट जो है कितना अच्छा परफॉर्म किया है। तो रैंक वन पे तो केरला है, ऑलमोस्ट हर साल ही रहता है। और जो मीन्स बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं कि किस पैरामीटर किस कैटेगरी के अंदर कौन सा स्टेट परफॉर्म किया है। तो अगर आपसे भुखमरी की कैटेगरी में पूछा जाएगा कि हंगर रिडक्शन, भुखमरी को कम करने, तो उसमें जो झारखंड जो है वो वर्स्ट वर्स्ट स्टेट है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। टोक्यो ओलंपिक 2021 में तीरंदाजी के लिए झारखंड की कौन से खिलाड़ी महिला वर्ग में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे? तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि टोक्यो ओलंपिक कहाँ होने वाला है, तो नाम में इसका आंसर है, ये कहाँ होने वाला है? टोक्यो, जापान के अंदर। एक्चुअली ये 2020 में होने वाला था, लेकिन कोविड के कारण जो है इसे रीशेड्यूल कर दिया गया, ये अब 2021 में हो रहा है। तो झारखंड से तीरंदाजी के क्षेत्र में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेंगी? ये करेंगी very famous Deepika Kumari. World rank, Deepika Kumari का वर्ल्ड रैंक क्या है? ये है थर्ड, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और सलीमा टेटे और निक्की प्रधान, इन दोनों का संबंध किससे है? इन दोनों का ही संबंध है हॉकी से, ठीक है, हॉकी। और ये दोनों सलीमा टेटे और निक्की प्रधान, इन दोनों का भी चयन हुआ कहाँ पर? टोक्यो ओलंपिक के अंदर। तो टोटल झारखंड से कुल तीन महिला खिलाड़ी जो है ये रिप्रेजेंट कर रही है टोक्यो ओलंपिक के अंदर, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं टोक्यो ओलंपिक में इस बार झारखंड से तीन महिला खिलाड़ी शामिल होंगी। भारतीय महिला हॉकी टीम में सलीमा टेटे और निक्की प्रधान और तीरंदाजी में दीपिका कुमारी इकलौती महिला खिलाड़ी भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। और ये भी याद रखिएगा कि सलीमा टेटे जो है ये सिमडेगा जिला से हैं, ठीक है, तो एस से सलीमा, एस से सिमडेगा, ऐसे भी याद कर सकते हैं। और निक्की प्रधान जो है ये हैं खूंटी जिले से। झारखंड से पहली बार किस पहलवान का चयन सब जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में हुआ है? तो सब जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में झारखंड से चंचला कुमारी का सिलेक्शन हुआ है। चंचला कुमारी रांची के ओरमांझी प्रखंड क्षेत्र के चंचला कुमारी की सब जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चयन हुआ है। चंचला 19 से 25 जुलाई तक ब्यूडापेस्ट हंगरी में होने वाली इस प्रतियोगिता में भाग लेंगी। 40 किलोग्राम वर्ग में देश का प्रतिनिधित्व करेंगी। तो कैटेगरी भी याद रखिएगा 40 किलोग्राम। तो याद रखिएगा सब जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चंचला कुमारी का सिलेक्शन हुआ है। झारखंड से किसने रिवर्स ऑर्डर में 75 से 2 का पहाड़ा 75 से 2 का पहाड़ा सिर्फ 11 मिनट 6 सेकंड में सुनाकर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराया है। इनका नाम है विराट माकन। विराट माकन ने महज 11 मिनट 6 सेकंड के अंदर 75 से 2 का पहाड़ा, वो भी रिवर्स ऑर्डर में सुनाया है और इसके लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। इनका नाम है विराट माकन। इनफैक्ट द्रौपदी मुर्मू झारखंड की जो गवर्नर है वो इन्हें बुला करके खुद सम्मान दी है। विराट माकन, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। विराट माकन ने 75 से 2 का पहाड़ा, वो भी रिवर्स ऑर्डर में 11 मिनट 6 सेकंड में सुनाकर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कराया है। विराट माकन। आरोग्य दूत और वेलनेस मैनेजर प्रोजेक्ट का संचालन झारखंड के कितने जिलों में किया जाएगा? तो स्कूलों में भी बहुत अच्छे से हेल्थ पे ध्यान दिया जाए, सेहत के ऊपर जो है जागरूकता बढ़े, इसके लिए आरोग्य दूत और वेलनेस मैनेजर प्रोजेक्ट का संचालन किया जा रहा है। ये कितने जिलों में किया जा रहा है झारखंड के अंदर? ये कुल होंगे 19 जिलों के अंदर। 19 जिलों के अंदर झारखंड के अंदर ये वेलनेस मैनेजमेंट प्रोजेक्ट आ रहा है। J C E R T, J C E R T, इसका फुल फॉर्म क्या हो गया? Jharkhand council of education and research training. J C E R T जिला शिक्षा परियोजना और तकनीकी पार्टनर सेंटर फॉर कैटलाइजिंग के सहयोग से स्कूल हेल्थ एंड वेलनेस कार्यक्रम के तहत रांची के बेड़ो प्रखंड से इसकी शुरुआत हो चुकी है। ठीक है, तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है इसको भी ध्यान में रखिएगा। इसकी शुरुआत हुई है रांची के अंदर से। झारखंड के 19 आकांक्षी जिलों में यह प्रोजेक्ट चलाया जाएगा। अच्छा, जो आकांक्षी जिले होते हैं, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, ऐसे जिले जिनको और ज़्यादा बेहतरीन बनाया जाए, चाहे वो हेल्थ के मामले में हो, एजुकेशन के मामले हो, मामले में हो, तो केंद्र सरकार जो है ऐसे हर राज्य से एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट का चयन की है। तो अभी रिसेंटली स्वतंत्र मूल्यांकन रिपोर्ट आया है, इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन रिपोर्ट, उसके अंदर जितने भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है भारत के अंदर, उसमें सिमडेगा को तीसरा स्थान मिला है, थर्ड रैंक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। यह प्रोग्राम उन स्कूलों में चलाया जाएगा जिसमें 6 से 12वीं तक की पढ़ाई होती है और इससे रिलेटेड कुछ अन्य डिटेल्स दिए गए हैं, आप गो थ्रू कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, आरोग्य दूत और वेलनेस मैनेजर प्रोजेक्ट का संचालन जो है झारखंड के कुल 19 जिलों के अंदर किया जाएगा। झारखंड के जनजातीय बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा। इसके लिए कुल कितने युवाओं का चयन किया गया है? तो जितने भी जनजातीय बेरोजगार हैं, अनएम्प्लॉयड ट्राइबल यूथ हैं, उन लोग सबको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मतलब कि स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा और इसके लिए कुल 700 युवाओं का चयन हुआ है। और ये जो पहल है ये किसके द्वारा पहल की गई है? ये की गई है Jharkhand tribal development society, JTDS की ये पहल है। कॉलेज से ड्रॉप आउट जनजातीय बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा और इसके लिए 700 युवाओं का चयन किया गया है। इसके लिए 70 युवाओं का ग्रुप बनाया गया है जिसमें हर ग्रुप में 10 से 15 बेरोजगार जो है ये युवा शामिल है। इस योजना के तहत पहले चरण में 148 गाँवों को जोड़ा जा रहा है। और याद रखिए कि JTDS जो है ये 16 झारखंड के 16 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर जो है सोलर इरिगेशन के माध्यम से, ठीक है, सोलर सिंचाई के माध्यम से जो है कृषि कार्य में लगाया जाएगा। ठीक है, एग्रीकल्चरल वर्क्स में लगाया जाएगा, कृषि कार्य में लगाया जाएगा।
तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। जेटीडीएस का फुल फॉर्म हो गया झारखंड ट्राइबल डेवलपमेंट सोसाइटी और इसका सही आंसर है 700 युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा और ये जितने भी बेरोजगार हैं ये जनजातीय बेरोजगार होंगे, इस बात को ध्यान में रखिएगा। झारखंड से किसने भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए European girls olympiad in informatics में कांस्य पदक जीता है? तो ब्रॉन्ज मेडल जीता है किसके अंदर? European girls olympiad in informatics के अंदर। तो ये है झारखंड की रांची से रहने वाली खुशी आसमी। खुशी आसमी ने European girls olympiad in informatics के अंदर ब्रॉन्ज मेडल को जीता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आइए इससे रिलेटेड कुछ और डिटेल्स को हम लोग देख लेते हैं। रांची की खुशी आसमी ने भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए European girls olympiad in informatics में कांस्य पदक जीता है। कंप्यूटर कोडिंग पर आधारित यह प्रतियोगिता स्विट्जरलैंड में 13 से 19 जून तक आयोजित की हुई। तो याद रखिएगा, झारखंड से खुशी आसमी ने भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए European girls olympiad in informatics में ब्रॉन्ज मेडल मतलब कि कांस्य पदक को जीता है। खुशी आसमी। क्रोएशिया की सरकार ने किनको साइंटिस्ट की मान्यता प्रदान की है जो झारखंड राज्य से संबंध रखते हैं? तो यूरोप के अंदर जो क्रोएशिया जो देश है वहाँ की सरकार ने संदीप सोनी को संदीप सोनी को साइंटिस्ट की मान्यता प्रदान की है जो झारखंड राज्य से बिलोंग करते हैं। और कहाँ से ये? हजारीबाग, हजारीबाग। तो बस आपको इतना याद रखना है कि क्रोएशिया की सरकार ने संदीप सोनी को साइंटिस्ट की मान्यता प्रदान की है, संदीप सोनी। झारखंड में कुल कितने जगहों पर पीएसए प्लांट बनाए जाएंगे? तो झारखंड के कुल कितने जगहों पर पीएसए प्लांट बनाए जाएंगे? ये बनाए जाएंगे कुल 38 जगहों पर। और ये ही ये सारे जो पीएसए प्लांट है, देखिए पीएसए क्या होता है इस चीज़ को पहले समझिए। इसका पहली बात फुल फॉर्म होता है प्रेशर स्विंग एडजॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन नहीं एडजॉर्प्शन, ठीक है। तो जो भी कंप्रेस्ड एयर होता है इसके अंदर क्या होता है, 21% ऑक्सीजन होता है और 78% नाइट्रोजन होता है। तो यहाँ से इस पूरे मिक्सचर से 21% ऑक्सीजन को सेपरेट करने के लिए ये पीएसए प्लांट का यूज़ होता है, ठीक है। तो हम लोगों को मीन्स एकदम शुद्ध 21% जो ऑक्सीजन मिल सके इसके लिए इस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है और ये खास करके कोविड के टाइम पे ये किया जा रहा है, ठीक है। तो केंद्र सरकार से कुल 38 पीएसए प्लांट आ रहे हैं और 18 आ रहे हैं राज्य सरकार से, टोटल हो जा रहे हैं 56। तो इसका सही आंसर है टोटल 38 पीएसए प्लांट लगाए जा रहे हैं झारखंड के अंदर। इसकी पूरी डिटेल को भी आप यहाँ पे गो थ्रू कर सकते हैं। अब वीडियो को पॉज करके अगर आप गो थ्रू करना चाहें इन सारे पॉइंट्स को तो गो थ्रू कर सकते हैं। लेकिन इस सवाल में केवल इतना ही इंपॉर्टेंट था कि कितने जो प्लांट है पीएसए के द्वारा, ये झारखंड में 38 प्लांट जो है केंद्र सरकार के द्वारा और 18 जो है राज्य सरकार और सार्वजनिक उपक्रमों के द्वारा बनाए जा रहे हैं। टोटल हो गया 56। झारखंड जनजातीय सलाहकार परिषद, जिसे आप लोग टैग कहते हैं, ठीक है, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल, मतलब कि झारखंड ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल के पदेन उपाध्यक्ष कौन होंगे? तो जो उपाध्यक्ष जिन्हें नियुक्त किया गया है उनका नाम है चंपाई सोरेन। और चंपाई सोरेन का अगर आपसे पूछे कि चुनावी क्षेत्र कहाँ पर है तो ये है सरायकेला, ठीक है, यहाँ से ये विधायक हैं। और इसके जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? वो खुद सीएम है हेमंत सोरेन, ठीक है। हेमंत सोरेन जो है खुद इसके प्रेसिडेंट है किसके, टैक के, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल। और ये जो टैक में कितने मेंबर्स हैं, इसमें टोटल जो है 19 विधायक शामिल हैं। इससे पहले कि टैक्स से संबंधित फाइल्स को दो बार राजभवन की ओर से लौटाए जाने के बाद जो सरकार और राजभवन के बीच कुछ आनाबानी हो गई थी ना है। इसके बाद हेमंत सोरेन ने टैक की नई नियमावली की घोषणा करते हुए राज्यपाल के सारे अधिकार को खत्म कर दिया था। तो इसलिए जो अब पदेन जो अध्यक्ष हैं वो हेमंत सोरेन है, उपाध्यक्ष कौन है, चंपई सोरेन है। इसमें अब गवर्नमेंट ऑफ झारखंड मतलब कि जो राजभवन है, जो गवर्नर है द्रौपदी मुर्मू, उनका अब कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। और ये भी याद रखिएगा कि इस घोषणा के बाद ही अब ट्राइब्स सब प्लान की राशि को खर्च किया जा सकेगा। ये राशि केंद्र सरकार की ओर से दी जाती है और इस मद में करीब 33 से पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जारी किए जाते हैं। और बीजे और बीजेपी से जो टोटल सदस्य हैं, 19 सदस्य के अंदर टोटल 3 सदस्य जो हैं बीजेपी से हैं और इसमें बाबूलाल मरांडी भी शामिल हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स था वो मैंने आपको बता दिया। इसके बावजूद भी अगर कुछ पॉइंट्स को गो थ्रू करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, डिटेलिंग यहाँ पे किया गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे। केंद्र सरकार की रिलीफ बुकिंग पोर्टेबल योजना के लिए पहले चरण में झारखंड के किस जिले को चयन किया गया है? हाल ही में केंद्र सरकार ने एक योजना को स्टार्ट किया है, एक स्कीम को स्टार्ट किया है जिसका नाम है रिलीफ बुकिंग पोर्टेबिलिटी योजना। और इसके तहत जो है जो भी उपभोक्ता जो गैस सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं अपने घरों के अंदर, वो अब डिस्ट्रीब्यूटर को खुद चुन सकेंगे। अब ऐसा नहीं है कि जो डिस्ट्रीब्यूटर केंद्र सरकार जिन्होंने अलॉट किया वही डिस्ट्रीब्यूटर ही उनके घर पे गैस सिलेंडर पहुंचाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। तो जो उपभोक्ता है वो अपना गैस जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो उसे खुद का चुनाव कर सकेंगे। तो इसी चुनाव को नाम दिया गया है रिलीफ बुकिंग पोर्टेबिलिटी योजना। और स्टार्टिंग में केंद्र सरकार ने कुल 5 शहरों को चुना है, उसमें से कोयम्बटूर एक है, पुणे एक है, चंडीगढ़ एक है, गुड़गांव और रांची। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option A Ranchi. Ranchi के अंदर जो है ये रिलीफ बुकिंग पोर्टेबिलिटी योजना केंद्र सरकार की तरफ से पहले चरण में आ रहा है। और रांची से ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पे एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी का की विशेष अदालत का गठन किया जा रहा है। और रांची में ही एक साइबर सिक्योरिटी के एरिया में, साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में world class world class training centre training centre बनने जा रहा है। देवघर से आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे फूड बैंक फूड बैंक का यहाँ पे रिसेंटली इस्टेब्लिशमेंट हुआ है, स्थापना हुई है। और साहिबगंज से याद रखिएगा कि आईसीएमआर की रिपोर्ट अभी रिसेंटली आई थी, Indian Council of Medical Research, इसके तहत जो है साहिबगंज के अंदर जो है सबसे कम डायबिटीज़ के लोग मिले हैं। ठीक है, और साहिबगंज जो है ये झारखंड के अंदर इकलौता जिला है जहाँ पे गंगा नदी यहाँ से होकर गुजरती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके Description में भी आप देख सकते हैं, सरकार ने इसके लिए देश के 5 शहरों को चुना है, यहाँ से यह योजना शुरुआत की जाएगी। इसमें कौन कौन सा है? चंडीगढ़, कोयम्बटूर, गुड़गांव और पुणे, और रांची तो है ही। बढ़ते हैं आगे।
Survey of villages and mapping with improved technology in village area योजना की शुरुआत झारखंड के किस जिले से की जाएगी? तो गांवों का सर्वे करना विथ इम्प्रूव्ड टेक्नोलॉजी एक योजना आ रही है, ये झारखंड के किस जिले में आ रही है? तो ये आ रही है खूंटी जिले के अंदर। और खूंटी जिले से ये भी याद रखिएगा कि यहाँ पे मनरेगा पार्क की स्थापना होने जा रही है, ठीक है, मनरेगा पार्क। और रामगढ़ से याद रखिएगा जो भी आकांक्षी जिले हैं देश के अंदर, 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है, तो रामगढ़ जिला को जो है ये टॉप पे रखा गया है in terms of implementation of government schemes. Jharkhand के जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स है उसको किस तरह से क्रियान्वयन में लाया जाता है, इंप्लीमेंट किया जाता है, उस पर टॉप पे है रामगढ़। रांची में मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एनआईए की विशेष अदालत बनने वाली है और साथ ही में यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में एक वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग सेंटर बनने जा रहा है। हजारीबाग से याद रखिएगा कि यहाँ पे अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण होना है और साथ ही में हजारीबाग के अंदर उत्तर उत्तर पाषाण काल के अवशेष मिले हैं, ठीक है। आइए इसको डिटेल में देखते हैं। कैबिनेट ने पंचायती राज मंत्रालय द्वारा प्रायोजित योजना survey of villages and mapping with improve technology in village area को राज्य में लागू करने की स्वीकृति दे दी है। तो किसके द्वारा किया गया है? कैबिनेट के पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा। अच्छा, पंचायती राज से आप याद रखिएगा कि हमारे देश के अंदर वो कौन सा राज्य था जो सबसे पहली बार पंचायती सिस्टम को लेके आया था? तो वो था राजस्थान, ठीक है, राजस्थान ध्यान रखिएगा पहला राज्य था। और डिस्ट्रिक्ट कौन सा था? नागौर, ठीक है, कब? 1959 के अंदर। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रखिएगा कि हमारे देश के अंदर जो पंचायती राज में संशोधन हुआ था, इस संशोधन में इसे नौवें भाग के अंदर लेके आया था, तो ये संशोधन हुआ था seventy third amendment act, seventy third amendment act के अंदर पंचायती राज को नौ के अंदर लाया गया था। और आर्टिकल कितना था? आर्टिकल 243, 243 टू 243 ओ। तो केवल 243 भी याद करने से आपका काम चल जाएगा। बढ़ते हैं आगे। इंडियन अचीवर्स फोरम ने ग्लोबल अचीवर्स अवार्ड से किनको सम्मानित किया है? ग्लोबल अचीवर्स अवार्ड से इंडियन अचीवर्स फोरम ने अमितेश सिन्हा को सम्मानित किया है। अमिते अमितेश सिन्हा जो है ये एक फाइनेंशियल एडवाइज़र है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज़ को या फिर जो भी विदेशी कंपनीज होती है उनको फाइनेंशियल एडवाइस देती है। तो अमितेश सिन्हा पहली बात राजधानी रांची से बिलोंग करते हैं और यह सम्मान उन्हें वित्तीय क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्यों और उपलब्धियों के लिए दिया गया है। अमितेश सिन्हा को पंद्रह वर्ष से अधिक का वैश्विक स्तर के वित्तीय संस्थानों में कार्य करने का अनुभव प्राप्त है। वह भारत के अलावा यूएसए, सिंगापुर, हांगकांग सहित अन्य देशों के वित्तीय संस्थान के सलाहकार के रूप में कार्यरत हैं। मतलब कि जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, ठीक है, सिंगापुर, हांगकांग, यूएसए के अंदर, वहाँ पे ये सलाहकार के रूप में, एडवाइजर के रूप में कार्यरत है। तो याद रखिएगा, इंडियन अचीवर्स फोरम ने ग्लोबल अचीवर्स अवार्ड किसे दिया है? ये दिया है अमितेश सिन्हा को। झारखंड का कौन सा जिला ऑनलाइन क्लास के मामले में पहले स्थान पर है? तो ऑनलाइन क्लास के मामले में झारखंड के अंदर जो पूर्वी सिंहभूम जिला है ये पहले स्थान पर है। और पूर्वी सिंहभूम से याद रखिएगा कि यहाँ पे जो एमएलए हैं, विधायक, उनका नाम है सरयू राय। अभी जो विधानसभा चुनाव हुआ था झारखंड के अंदर, इन्होंने जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर थे झारखंड के, इनका नाम था रघुवर दास। रघुवर दास को उन्हीं की सीट पे हरा करके ये विधायक बने थे सरयू राय। पहले ये बीजेपी में थे, बाद में इन्होंने बीजेपी छोड़ दिया था। राज्य के सरकारी स्कूल के लगभग तेरह लाख बच्चे ऑनलाइन क्लास से जुड़े हैं। इन बच्चों को झारखंड शिक्षा परियोजना के द्वारा व्हाट्सएप पर ग्रुप से लर्निंग मटेरियल भेजा जाता है। ऑनलाइन क्लास में पूर्वी सिंहभूम जिला जो है ये राज्य में प्रथम स्थान पर है। पूर्वी सिंहभूम जिला के अंदर चालीस दशमलव सात फीसदी बच्चे जो हैं ऑनलाइन क्लास में शामिल होते हैं। वहीं रामगढ़ और बोकारो के अंदर उनचालीस दशमलव सात फीसदी और हजारीबाग के अंदर अड़तीस दशमलव सात फीसदी और रांची के अंदर अड़तीस दशमलव छः बच्चे ऑनलाइन क्लास में शामिल होते हैं। अगर पूछा जाए किस जिला में सबसे कम बच्चे ऑनलाइन क्लास में शामिल होते हैं, वो है पाकुड़ जिला। झारखंड के कितने जिलों में एक जून से तीस जून, एक से तीस जून के अंदर झारखंड में मातृ शिशु स्वास्थ्य पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है। तो आयोडीन से कमी होने वाली बीमारियों के चलते एक अभियान स्टार्ट किया जा रहा है जिसका नाम है झारखंड मातृ शिशु स्वास्थ्य पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है और इसके अंदर झारखंड के कुल आठ जिलों को शामिल किया गया है। राज्य में आठ जिले देवघर, गोड्डा, दुमका, गुमला, लोहरदगा, रांची, साहिबगंज और पलामू में यह कार्यक्रम चल रहा है। राज्य में आयोडीन की कमी से होने वाली बीमारियां ना हो, इसके लिए national iodine deficiency disease control programme के तहत पिछले साल आठ लाख पैंसठ हज़ार चार सौ पचानवे घरों में नमक में आयोडीन का टेस्ट किट के माध्यम से किया गया था, जिसमें बहत्तर प्रतिशत घरों में इस्तेमाल होने वाले नमक में आयोडीन की पर्याप्त मात्रा पाई गई थी, जबकि सत्ताईस प्रतिशत घरों में नमक में यह तय मानक से कम था, जबकि एक प्रतिशत घरों में ऐसे नमक इस्तेमाल हो रहे थे जिसमें आयोडीन की मात्रा थी ही नहीं। तो इसलिए झारखंड के कुल आठ जिलों के अंदर एक से तीस जून तक झारखंड मातृ शिशु स्वास्थ्य पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है। Option D is the right answer. Jharkhand के किस जिले से मैन ऑन व्हील्स के द्वारा 5000 किलोमीटर से अधिक दूरी का अभियान शुरू किया गया है? तो एक कैंपेन स्टार्ट किया गया जिसका नाम है मैन ऑन व्हील्स। ये झारखंड के किस जिले से किया गया है? ये किया गया है रांची जिले के अंदर से। आइए इससे रिलेटेड कुछ डिटेल्स को हम लोग देख लेते हैं। कोरोना टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए मैन ऑन व्हील्स रांची से 5000 किलोमीटर से अधिक दूरी का अभियान शुरू कर रहा है। सांसद संजय सेठ और डिप्टी मेयर संजीव विजयवर्गीय ने हरी झंडी दिखाकर ग्यारह बाइक राइडरों को टीम से रवाना किया। बाइक राइडरों का दल झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर जैसे आठ राज्यों से होते हुए सेंट्रल लद्दाख तक मोटरसाइकिल की दूरी तय करेगा। तो याद रखिएगा, झारखंड के रांची जिले से मैन ऑन व्हील्स के द्वारा पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक दूरी का अभियान शुरू किया गया है। रांची जिला, option A is the right answer. Bokaro में बनने जा रहे इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के लिए झारखंड राज्य के झारखंड राज्य क्रिकेट एसोसिएशन ने किस कंपनी के साथ समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो JSCA, Jharkhand state cricket association, आपको पता होगा कि जेएससीए ने भी रांची के अंदर क्रिकेट स्टेडियम बनाया था, इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, और जेएससीए फिर से जो है सेल बोकारो के साथ मिल करके, सेल बोकारो स्टील प्लांट के साथ मिल करके बोकारो के बालीडीह एरिया के अंदर आएगा ये, ठीक है, बालीडीह, ठीक है। तो एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, एक लीज एग्रीमेंट साइन हुआ है, किसके बीच में? BSL Bokaro steel plant, SAIL Bokaro जो है उनके और जीएससीए के बीच में, ठीक है। कितने साल का एग्रीमेंट है ये? 33 साल का। और बीएसएल जो है ये टोटल 20 एकड़ की ज़मीन जो है ये जीएससी को दे देने जा रही है ताकि ये जो इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है ये कंस्ट्रक्ट हो सके। और ये भी याद रखिएगा कि झारखंड जो है ये पहला राज्य बनेगा जहाँ पे एक ही राज्य के अंदर 3 इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम हो जाएगा, ये मिला करके, ठीक है। पहला कौन सा होगा? ये किनियन स्टेडियम जमशेदपुर के अंदर, दूसरा है रांची और तीसरा होगा बोकारो। तो इस सवाल में आपको इतना ही ध्यान में रखना है। आकांक्षी जिलों में overall champion of change ranking में रांची का पूरे देश में कौन सा स्थान है? तो एक रैंकिंग जारी हुई है आकांक्षी जिलों के अंदर, overall champion of change ranking, इसके अंदर पूरे देश भर में रांची को तीसरा स्थान मिला है। और इससे पहले याद रखिए कि सिमडेगा जिला को सिमडेगा जिला को थर्ड रैंकिंग मिला है। किसके अंदर? एक स्वतंत्र मूल्यांकन की रिपोर्ट आई थी जिसको हम लोग कहते हैं इंडिपेंडेंट इवैल्यूएशन रिपोर्ट, ठीक है, स्वतंत्र मूल्यांकन की रिपोर्ट आई थी। और ये भी याद रखिए कि रामगढ़ जिला जो है ना, रामगढ़ जिला, ये जिला टॉप किया है in terms of implementation of government schemes. Jharkhand के अंदर जो भी सरकारी योजनाएं हैं उसका किस तरह से इम्प्लीमेंटेशन होता है, कितने बेहतरीन तरीके से होता है, उसके अंदर रामगढ़ जिला जो है वो आकांक्षी जिलों की लिस्ट में टॉप किया है। और overall champion of change ranking में झारखंड की जो राजधानी रांची है उसको तीसरा स्थान मिला है। आइए इससे रिलेटेड कुछ डिटेल को हम लोग देख लेते हैं। रांची देश के आकांक्षी जिलों में ओवरऑल प्रोग्रेस कैटेगरी में टॉप थ्री में शामिल हो गया है। देश के 117 आकांक्षी जिलों में इस कैटेगरी में प्रथम स्थान पर यूपी के बलरामपुर और दूसरे स्थान पर सिद्धार्थनगर है, जबकि टॉप टेन में पांचवें स्थान पर सिमडेगा भी है। तो थर्ड पे रांची और फिफ्थ पे सिमडेगा। लेकिन स्वतंत्र मूल्यांकन स्वतंत्र मूल्यांकन रिपोर्ट के अंदर सिमडेगा जो है ये थर्ड रैंक पे है और overall champion of change ranking में सिमडेगा पांचवें स्थान पर है। तो ये था इस सप्ताह के best current affairs of Jharkhand. अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो चैनल को लाइक करें। देखिए वीडियोस बनाने में जो है अथक परिश्रम लगता है, बहुत ज़्यादा प्रयास लगता है पीपीटी बनाने के अंदर, वीडियोस को बेस्ट क्वालिटी कैसे दिया जाए, ठीक है, उस हिसाब से पीपीटी को डिज़ाइन किया जाता है। तो मेरी आपसे बस इतनी गुजारिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक इस ये क्वालिटी वीडियो पहुंच सके, तभी जा करके हम लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा ताकि हम लोग ऐसे और वीडियोस ला सकें। इसके अलावा जो है झारखंड की चूँकि अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक संदेश दे दिया है, एक हिंट दे दिया है कि अब जाकर के गवर्नमेंट जॉब्स जो भी झारखंड के अंदर जो रिक्तियाँ खाली हैं उसको भरे जाएंगे। तो इससे रिलेटेड हमारे चैनल के माध्यम से बहुत जल्द तकरीबन दो से तीन दिन के अंदर स्टैटिक जीके, झारखंड के अंदर जितनी भी बेस्ट स्टैटिक जीके हैं, केवल ऐसा नहीं है कि आपको क्वेश्चंस के कलेक्शन अच्छे मिलेंगे, बल्कि उसका Description भी जो है आपको बहुत अच्छे तरीके से मिलेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी वीडियो अगर बनता है हमारे चैनल के माध्यम से तो वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। So thank you, have a nice day.